प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लोग आठमी कक्षा की गणित के अभ्यास 2.4 के प्रश्णों को हल करना सीखेंगे तो इस अभ्यास का पहला ही प्रश्ण है निम्लिकित संख्याओं के वर्गमूल ग्यात कीजिए तो कई पार्ट में यह सवाल है वर्गमूल ही ग्यात करना है सब में तो कुछ एक परिमेश संख्याएं हैं वने भिन्न के रूप में हैं और कुछ दसमलों भिन्न के रूप में भी संख्याएं हैं और इन सभी का वर्गमूल ग्यात करना है तो साधारन संख्याओं का वर्गमूल ग्यात करना हमने पिछले अभ्यास में सीखा कि जैसे 179 का वर्गमूल 225 मने जो पूर्ण वर्ग संख्याओं थी उनका वर्गमूल हमने ग्यात करना सीखा मगर अब यहाँ देखिए अब कुछ दसमलो भिन्न में संख्याएं हैं और कुछ साधारण भिन्न में हैं तो इस प्रकार की संख्याओं का वर्गमूल कैसे ग्यात किया जाएगा वह देखें तो देखिए फ़स्ट पार्ट में पहला ही है प्रश्ण देखिए इसमें कहरा एक बटे चार का वर्गमूल तो एक बटे चार का वर्गमूल और इसका मतलब होता है कि एक बटे चार जो है वह करणी में है और जिस संख्या को हम करणी में रख देते हैं करणी का मतलब ही होता है वर्ग मूल करणी के अंदर एक बटे चार है इसका मतलब कि एक का भी वर्ग मूल और चार का भी वर्ग मूल आपको ग्याद करना है या फिर इसको आप इस प्रकार लिख लेंगे कि करणी में एक और फिर करणी में आप चार को भी लिख लेंगे मने एक का वर्ग मूल बटे चार का वर्ग मूल क्योंकि एक बटे जार चब पूरा वर्ग मूल चिन्न के अंदर है तो इसका मतलब है कि एक का भी वर्ग मूल आपको ग्यात करना है और चार का भी वर्ग मूल आपको ग्यात करना है तो एक का वर्ग मूल तो एक ही होगा मने एक गुड़ा एक करेंगे तब भी मने एक ही होगा तो एक के गुड़न खंड हो गए और बटे में जब चार के हम गुड़न खंड करते हैं तो हमें दो गुड़ा अदो प्राप्त होता है देखिए यहाँ पर एक जोड़ा दो का बना समान गुड़न खंड का और यहाँ पर एक बना तो बराबर आपका उत्तर आ गया एक बटा दो तो एक बटे चार का वर्ग मूल जब ग्यात करने के लिए कहा तो इसका उत्तर गया एक बटा दो अब इसी प्रकार देखे, मैंने जो दूसरा है यहाँ पर 16 बटे 25, 16 बटे 25 का वर्ग मूल तो बराबर हो जाएगा, करणी में 16 बटे 25, फिर इसका ताथपर यह हुआ कि 16 का भी वर्ग मूल और 25 का भी वर्ग मूल, तो करणी में आप 16 बटे करणी में 25 बने 16 का भी वर्गमूल और 25 का भी वर्गमूल अब 16 के भाज गुणनखंड कर लिजिए तो 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 बने 2 दूना 4 दूना 8 दूनी 16 अब इसे आप करणी में रख लीजिए बटे पचीस के भी गुड़न खंड आप भाज करिए तो पांच गुड़ा पांच होगा तो इसे भी हम करणी में कर लेते हैं तब देखिए दो के कितने जोड़े बने एक दो पांच के एक तो बराबर क्या हो जाएगा दो गुड़ा दो बटे पांच तो बराबर चार बटे पांच आपका यह उत्तर हो जाएगा तो देखिए इस प्रकार से अगर भिन के रूप में संख्याएं दी हैं और उनका वर्ग मूल पूछ रहा है तो इस बिधी से आप इसी प्रकार से मने इनका वर्ग मूल ज्याद कर लेंगे लेकिन जब संख्या यह बड़ी होती तो हम भाग विधी द्वारा बगल गुड़न खंड ग्याद कर लेते फिर इसी तरीके से लिक करके प्रश्न को हल कर लेते तो चलिए देखिए अब यहां पर तीसरा जो प्रश्न है अब दिखिए यहां दसमलों भिनने का प्रश्न है तो यहां पर दिया है कि जीरो दसमलो जीरो नव का वर्गमूल ग्याद करना है आपको तो सबसे पहले आप क्या करें करणी में इसको लिख लें जीरो दसमलो जीरो नव इसका मतलब कि इसका वर्गमूल ग्याद करना है तो अब देखिए दसमलो भिन्द में यह संख्या है इसे आप साधारन भिन्द में बदलेंगे तो क्या प्राप्त होगा जब साधारन भिन्द में इसे हम बदलेंगे तो हमें प्राप्त होगा नव बटे सव नव बटे सव प्राप्त होगा कैसे तो देखिए जब दसमलो भि में कोई संख्या रहती है तब साधारण भिन्द में बदलने का नियम यह है कि जैसे जीरो दशमलो नव लिखा है तो अब इसे हम यह तो दसमलो भिन्द है साधारण भिन्द में बदलेंगे तो ऊपर लिखेंगे नव और नीचे दसमलो को हम एक मान लेते हैं और जितने अंक को होते हैं दाइए और उतने शून ने लिखते हैं तो इसका मतलब हो वर्थित हो गई तो दुशमलो भिन्न को शाधार्ण भिंन में आप पहले बदल लें तो जो इससे का मतलब है वही इसका मतलब हैं मन्य यह मान और यह मान दोनों अपस में बराबर है तो अब देखिए हमें क्या करना है कि नव का वर्गमूल बटा और सव का वर्गमूल मनिन नव का भी वर्गमूल ग्यात करना है बटे में सव का वर्गमूल तो नव का जब गुड़न खंड करेंगे तो तीन गुड़ा तीन हो जाएगा और बटे जब 100 के करेंगे तो हमारे पास गुड़न खंड आएगा 10 गुड़ा 10 10 गुड़ा 10 चाहें तो 100 के गुड़न खंड आप दू दू न चार पंचे बीस पंचे सो ऐसे भी कर सकते हैं तो चाहें तो आप ऐसे भी कर लें अदू, दूनचार, पंचे बीस, पंचे सौ यहाँ भी कर सकते हैं अब देखिे, यहाँ हमें जोडा जब यह 3 का बन गया तो यह 3 हमने यहां से ले लिया अब यहाँ देखिए जोडे किसके किसके बन रहे हैं, अब 2 के और 5 के तो यहां हम लेंगे दो गुड़ा पांच ले लेंगे तो तीन बटे दस हमारा क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा तीन बटे दस हमारा यह एंसर हो गया अब ऐसे ही देखिए अगला प्रश्ण है चौथा इसमें देखिए दे रखा है जीरो दसमलो ट्रिपल जीरो फोर इसका वर्गमूल ग्यात करना है आपको तो हमने कहा था सबसे पहले इस दसमलो भिन्न को साधारन भिन्न में आपको बदलना है तो साधारन भिन्न में कैसे बदलना है या हमने आपको बताया कि जीरो दसमलो और ट्रिपल जीरो फोर पहले आप इसे करणी में ले लीजिए क्योंकि चाहे इस लाइन को लिखो चाहे करणी में लिख दीजिए बात एक ही है दोनों वर्गमूल का चिन है करणी अब बराबर अब जब इसे हम दसमलो भिन में बदलेंगे तो चार बटे अब दसमलो को एक मानेंगे सून कितनी बार लिखेंगे एक दो तीन चार बार अब इसे पूरे को आप करणी में ले लीजिए क्योंकि पूरे का वर्गमूल आपको अग्यात करना है तो देखिए हम पा गए चार बटे और दस अजार चार बटे दस अजार अब देखिए अब गुलन खंड करिए जब चार के हम गुलन खंड करेंगे चार के गुलन खंड जब हम करेंगे तो दो गुड़ा दो प्राप्त होगा अब बटे जब एक हजार बने दस अजार के गुलन खंड करेंगे तो आप 10,000 के गुणनखंड चाहें तो यहीं पर कर लें क्या होगा तो 10,000 के गुणनखंड अद्वी पंचे 10 और 3,0 आ जाएंगे फिर दू दूना 4 और दूई पंचे 10 फिर दूई एक कम दूई अद्वी दूना 4 दूई पंचे 10 फिर दूई छंग बारा दूदूनी चार दूई पंचे दस फिर अब पांच से काटिये तो पांच एकम पांच पांच दूना दस और पचम पचीस फिर पांच से पांच दूना दस पचम पचीस फिर पचम पचीस फिर पचम पचीस और पांच एकम पांच तो देखिए इससे के गुड़न खंड क्या बने दो के एक दो तीन चार गुड़न खंड बने तो दो गुड़ा दो गुड़ा दो गुड़ा दो गुड़ा दो चार हो गए पांच के कितने बने एक दो तीन चार तो पांच गुड़ा पांच गुड़ा पांच गुड़ा पांच गुड़ा पां इक अंक लेना है तो उपर दो बटे और नीचे क्या आया दो गुड़ा दो गुड़ा पांच गुड़ा पांच तो देखिए अब फाइनली एंस्वर आ आपका आ गया दू दू न चार पंचे बीस पंचे सव दो बटे सव बराबर एक बटे पचास आपको यह एंस्वर आ गया तो इस प्रकार से दसमलो भिन्न संख्याय जो है उनका भी वर्गमूल हम ज्यात कर सकते हैं तो साधारण भिन्ने और दसमलो भिन्ने के प्रश्ण दिये गए हैं अच्छा देखे कुछ पांचवा 15 का वर्ग है और 276 सतरा का है तो इसका तूत्तर आप देखते ही बता देंगे 13 बह्ते 17com उत्तर हो जाएगा यहां पर यहाँ प्रश्ण है और उनके ही आप सुझा में सव का वर्ग है तो यहां पर इस रह hanya है तो आब जो भी प्रश्ण है हों ऐसे ही आप हल कर सकते हैं बेहद आसान हैं तो एक प्रश्ण और हम हल कर दे रहें आपके लिए और ये आखरी प्रश्ण जो आठवा है इसी को हम और हल कर दे रहे हैं बाकि आप पुनह अपने से प्रश्णों को हल करेंगे तो देखिए आठवा ऐठवें में दिया है जीरो दसमलो जीरो तीन दो चार का वरगमूल अभी इसका वरगमूल कह रहा है तो बराबर हम क्या पहले करणी में लिखेंगे 0.324 अब क्या करेंगे इसे हम साधहारन भिन्द में पहले बदलेंगे तो 324 बटे दसमलो को एक मानेंगे अब बाद में कितने यंक है 1, 2, 3, 4 तो यहां पर हम 4 जीरो ले लेंगे अफिर इसे हम पूरे को करणी में कर लेंगे 324 बटे 10,000 अब देखिए आपको 324 का भी वर्ग मूल ग्याद करना है और 10,000 का भी ग्याद करना है तो देखिए 324 बटे करणी में 10,000 अब देखिए गुडन खंड करिए 324 के गुडन खंड करिए और 10,000 के गुडन खंड तो 324 के जब गुणन खंड हम करेंगे तो आप कर सकते हैं वैसे या 18 का उवर्ग है तो 18 का उवर्ग है 324 तो देखिए आप ग्याद कर लिजे गुणन खंड तो 2 से कटेगी संख्या दूई एक कम दूई दूई छंग बारा दूदून चार दूई 8-16-2-1-2 और अब 3 से कटेगा 3-26-3-1-3-27-3-7--9-3-9-3-1-3 देखिए गुणन खंड हमारे पास क्या आया मने 2, गुड़ा 2, गुड़ा 3, गुड़ा 3, गुड़ा 3, गुड़ा 3 यह तो 324 के गुणन खंड जब हमने ग्याद किये तो हमको मिला अब बटे में 10,000 के गुड़न खंड जब हम ज्यात करेंगे तो 10,000 के भी गुड़न खंड देख लेते हैं 10,000 के गुड़न खंड दूई पंचे 10, 5000 हो गया फिर जब 2 से भाग देंगे तो पचीश सो हो गया फिर 2 एक कम दो दूदून चार दूई पंचे 10,000 के बारा सो पचास फिर 2 एक कम दूदून चार दूई पंचे 10 अब 5 से काटिए तो 5 एक कम 5 5 दून दस पचम 25 फिर 5 दून दस पचम 25 पचम 25 और 5 एक कम 5 तो देखे यहां पर गुड़न खंड हमें क्या प्राप्त हुआ मने दो के चार गुड़न खंड दो गुड़ा दो गुड़ा दो गुड़ा दो पांच के भी चार गुड़न खंड गुड़ा पांच गुड़ा पांच गुड़ा पांच गुड़ा पांच तो देखे सब के अभाज गुड़न खंड हमने प्राप्त कर लिए अब क्या है जोड़े बनाई ये गुड़न खंडों के तो दो का तीन का और ये तीन का जोड़ा बनाई यहाँ दो का पांच का ये पांच का तो देखिए जोड़े हमने बना लिए अब जोड़े में से एक संख्या है आपको लें से दो का जोड़ा बना तो दो गुड़ा ती तीन गुड़ा तीन बटे में क्या आएगा अब ये करणी का चिन हट जाएगा क्योंकि मनें एक जोड़े में से तरफ एक संख्या हम ले रहे हैं और नीचे बचेगा दो गुड़ा दो गुड़ा पांच गुड़ा पांच तो बस अब आपका उत्तर बिलकुल आ गया है तो जाएगा आपका उत्तर अदुई तियाई छा अतियाँ ठारा बटे और यहां हो जाएगा दुदून चार पंचे बीस पंचे सव तो अठारा बटे सव अब चाहें तो आप इसे थोड़ा सरल कर लें तो दो से सरल करेंगे दूई नुवा ठारा और पचास दूना सव तो न भी आ जाएगा तो देखिए पचास से अगर आप भाग देते हैं तो जीरो दशमलो नबे हो जाएगा पचास से कम मनिने 50 चालिस बचेगा एक सूने लेंगे तो 95C stuff blast का एंसर हो जाएगा 0.18 तो 0.18 इसका वर्गमूल हो जाएगा कि 0.09000 तो इस प्रकार से वर्गमूल के बेहद ही आसान प्रश्चन है तो आपको करना क्या है कि सारे इन प्रश्नों को आप नोट कर लीजिए एक से लेकर 8 प्रश्चन है एक बार स्वयम से इनका वर्गमूल आप अग्यात करिए यदि कोई दिक्कत होती है तो आप इस वीडियो को पुनाह देख करके अपनी गलती का सुधार कर सकते हैं तो बस इतने ही प्रशन भी थे इस अभ्यास में और अगले दिन हम लोग मने अभ्यास दो दसमलो पांच के प्रशनों को देखेंगे तो आज बस इतना ही बस धन्यवाद